हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग Izaredari System को समझेंगे, जो कि एक लैंड रेवेन्यू सिस्टम था जिसे सेवनटीन सेवेंटी टू में वॉरेन हेस्टिंग्स ने इंट्रोड्यूस किया था। But British East India Company की लैंड रेवेन्यू पॉलिसीज़ को समझने से पहले हमें ये समझना होगा कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के आने से पहले मुगल एम्पायर में लैंड रेवेन्यू किस तरह वसूला जाता था। बेसिकली मुगल एम्पायर ने अपने पूरे टेरिटोरियल एरिया को कुछ प्रोविंसेस में डिवाइड करके रखा था, जिन्हें सूबा कहा जाता था। और हर एक सूबे में एक दीवान हुआ करता था जिसका काम होता था उस पर्टिकुलर प्रोविंस से रेवेन्यू जनरेट करना। यानी प्रोविंस से जो भी रेवेन्यू दीवान जनरेट करेगा वो जाता था मुगल एम्पायर की ट्रेजरी में। बट रेवेन्यू जनरेट करने का काम दीवान डायरेक्टली नहीं करता था। इसके लिए प्रोविंस में कुछ बड़े ज़मींदार रखे गए थे और पीजेंट से कर वसूलने का काम ये ज़मींदार ही किया करते थे। दीवान का काम होता था इन ज़मींदारों को सुपरवाइज करना और इन्हें डायरेक्शन देना। तो प्रोविंस से कर वसूलते थे ज़मींदार और अपना हिस्सा रखने के बाद ये रेवेन्यू दीवान के पास पहुंचाते थे और दीवान इस रेवेन्यू को मुगल एम्पायर की ट्रेजरी में भिजवाता था। अब हुआ क्या कि बैटल ऑफ बक्सर के बाद सेवनटीन सिक्सटी फाइव में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी मिल गई थी। यानी बिहार, बंगाल और उड़ीसा से रेवेन्यू कलेक्शन की जिम्मेदारी अब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की थी और इसके बदले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को मुगल एम्पायर को बस एक फिक्स रेवेन्यू देना होता था। हालांकि कुछ ही सालों के बाद वॉरेन हेस्टिंग्स के कार्यकाल में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये फिक्स रेवेन्यू भी मुगल बादशाह को देना बंद कर दिया था। तो दीवानी मिलने के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का मेन एम था इस प्रोविंस से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा वसूलना, ताकि उस पैसे से इंडियन गुड्स को खरीद पाएँ और यूरोप में बेचें। मतलब इंडिया के ही पैसों से इंडिया के गुड्स को खरीदो और उससे मुनाफा कमाओ। एक ट्रेडिंग कंपनी के लिए इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तो स्टार्टिंग में इन्होंने रेवेन्यू कलेक्शन में कोई बड़े चेंजेस नहीं किए थे। इन्होंने एग्जिस्टिंग व्यवस्था जिसमें ज़मींदार कर वसूलते थे उसे रहने दिया, क्योंकि इन्हें ये भी डर था कि अगर इनके ऑफिसर्स लैंड टैक्स वसूल करने जाएंगे तो इससे लोग नाराज़ हो सकते हैं। तो ज़मींदारों को तो एज it is रहने दिया, बट इन ज़मींदारों के ऊपर यूरोपियन ऑफिसर्स को अपॉइंट किया गया जो कि इन ज़मींदारों को सुपरवाइज करते थे कि ज़्यादा से ज़्यादा कर वसूला जाए। हम इस चार्ट में देख सकते हैं कि फाइनेंशियल ईयर सेवनटीन सिक्सटी टू sixty three में जब मीर कासिम का एडमिनिस्ट्रेशन था तो टोटल रेवेन्यू कलेक्शन सिक्सटी फाइव लैक्स के आसपास था। नेक्स्ट ईयर मीर जाफर के एडमिनिस्ट्रेशन में कलेक्शन सेवेंटी सिक्स लैक्स के आसपास था और उसके अगले साल seventeen sixty four sixty five में भी मीर जाफर का ही एडमिनिस्ट्रेशन था और कलेक्शन था एटी वन लैक्स। बट जैसे ही सेवनटीन सिक्सटी फाइव में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी मिली, पहले ही साल में कलेक्शन हुआ वन फोर्टी सेवन लैक्स।
आप देख सकते हैं कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से पहले कलेक्शन पैंसठ से अस्सी लैक्स के बीच में हुआ करता था और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने पहले ही साल में कलेक्शन अस्सी परसेंट बढ़ा दिया था। इसका नुकसान बेसिकली बंगाल, बिहार और उड़ीसा को भुगतना पड़ा। यहाँ की एग्रेरियन सोसाइटी पूरी तरह से डिसऑर्गेनाइज हो गई। कहा जाता है कि लोग अपनी ज़मीनें छोड़ छोड़ कर भाग गए। और आप इस बात से भी इसके इम्पैक्ट को समझ सकते हैं कि सेवनटीन सिक्सटी फाइव में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी राइट्स मिले और सेवनटीन सेवेंटी में ग्रेट बंगाल फेमाइन आ गया, जिसमें बंगाल की वन थर्ड पॉपुलेशन भुखमरी के कारण ख़त्म हो गई। इकोनॉमिस्ट अमर्त्य सेन का कहना है कि ये एक मैन मेड फेमाइन था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पॉलिसीज़ के चलते मात्र पाँच सालों में बंगाल, जो कि मुगल काल में इकोनॉमिक पावर हुआ करता था, वो भुखमरी का शिकार हो गया। इसका मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी तो मालामाल हो गई होगी, ऐसा लगता तो है, बट ऐसा भी नहीं हुआ, क्योंकि इतना टैक्स वसूलने के बाद भी British East India Company London में बैठे अपने शेयर होल्डर्स को एक्सपेक्टेड डिविडेंड्स तक भी नहीं दे पा रही थी। तो अगर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी मालामाल नहीं हुई और बंगाल में भी फेमाइन आ गया तो इसका जिम्मेदार कौन था? इसके लिए जिम्मेदार थे ब्रिटिश ऑफिसर्स, जिनको ज़मींदारों को सुपरवाइज करने के लिए रखा गया था। इन ब्रिटिश ऑफिसर्स को लोकल सिचुएशन की कोई भी समझ नहीं थी, तो यहाँ पर एक मिसमैनेजमेंट देखने को मिला। और इसी के साथ साथ ये ऑफिसर्स बहुत ही ज़्यादा करप्ट थे, कंपनी भिखारी हो गई थी और ये ऑफिसर्स मालामाल। ऐसी सिचुएशन में साल सेवनटीन सेवेंटी वन में वॉरेन हेस्टिंग्स कैलकाटा प्रेसिडेंसी के गवर्नर अपॉइंट हुए और वेरी नेक्स्ट ईयर यानी साल सेवनटीन सेवेंटी टू में इन्होंने रेवेन्यू कलेक्शन के लिए Izaredari System की शुरुआत की। यहाँ पर इन्होंने ज़मीनों का ऑक्शन करवाया, जिसने भी उन ज़मीनों से टैक्स कलेक्शन की ऊंची से ऊंची बोली लगाई उसे पाँच सालों के लिए उस ज़मीन का टैक्स कलेक्टर बना दिया गया। आप देख सकते हैं कि इस सिस्टम में एग्जिस्टिंग ज़मींदारों को रिप्लेस करके नए लोगों को रेवेन्यू कलेक्शन बनाया जा रहा है, यानी एग्जिस्टिंग ज़मींदारी सिस्टम यहाँ पर ख़त्म हो रहा है और नए लोग रेवेन्यू कलेक्टर बन रहे हैं। और इसका क्राइटेरिया क्या था? सिर्फ ये कि ऊंची से ऊंची बोली लगाए। अब कैसे इस सिस्टम में किसान बर्बाद हो रहे थे, इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर तीन पार्टीज हैं, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, बोली लगाने वाले लोग और वो किसान जिसकी ज़मीन से कितना टैक्स वसूला जाएगा इसकी बोली लग रही है। मान लीजिए इस ज़मीन की कैपेसिटी है साल में पाँच बोरे अनाज उगाने की, तो बोली लगाने वाले लोग धीरे धीरे अपनी बोली बढ़ाएंगे। कोई बोलेगा कि मैं दो बोरे अनाज इस ज़मीन से टैक्स निकलवा लूँगा, दूसरा बोलेगा कि मैं तीन बोरे अनाज टैक्स में निकलवाऊंगा, और बढ़ते बढ़ते ये बोली चार बोरे तक पहुंच जाएगी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कहती है कि ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट तुमको मिलता है, अब पाँच साल तक हर साल चार बोरे अनाज तुम इस खेत से हमें ला कर दोगे। तो साल के अंत में चार बोरे अनाज ये रेवेन्यू कलेक्टर किसान से वसूलेगा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देगा, बट कुछ अपने पास भी तो रखेगा, तो जो किसान का बोरा है वो उसे भी क्यों छोड़ेगा।
और सोच के देखो वो सिचुएशन जिसमें फसल बर्बाद होने के कारण किसान एक या दो बोरे ही अनाज उगा पाए। ऐसी सिचुएशंस में इन पीजेंट्स को मनी लेंडर्स से ब्याज पर पैसे लेने होते थे इस टैक्स को चुकाने के लिए। पीजेंट्स और कल्टीवेटर्स की लाइफ इस Izaredari System में नर्क बन गई थी। और क्योंकि ये सेटलमेंट पाँच सालों के लिए लाया गया था, इसीलिए इसे फाइव ईयर सेटलमेंट भी कहा जाता है। और ये सिस्टम किसानों को तो बर्बाद कर ही रहा था, साथ ही साथ ब्रिटिशर्स के लिए भी ये एक फेलियर साबित हुआ। लोग बड़ी से बड़ी बोली लगाकर रेवेन्यू कलेक्शन का कॉन्ट्रैक्ट ले जाते थे, बट उन्हें पूरा नहीं कर पाते थे। और कई बार तो लोग लैंड की कैपेसिटी जितनी है उससे भी ज़्यादा की बोली लगा देते थे। तो पाँच साल पूरे होने के बाद यानी सेवनटीन सेवेंटी सेवन में वॉरेन हेस्टिंग्स ने इस प्रोसेस में एक चेंज किया। फाइव ईयर सेटलमेंट की जगह अब एनुअल सेटलमेंट की शुरुआत की, बट प्रोसेस सेम था, वही ऑक्शन वाला, बट अब ऑक्शंस हर साल किए जाने लगे। जो भी ज़्यादा बोली लगाएगा लैंड रेवेन्यू कलेक्शन उसको मिल जाएगा। बट लोगों ने फिर से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का बेवकूफ़ बना दिया और ये एनुअल सेटलमेंट भी फेल हो गया। तो अल्टीमेटली इस Izaredari System ने बंगाल की एग्रेरियन इकोनॉमी को बेहाल कर दिया। तो ये था Izaredari System, जिसकी दोनों फॉर्म्स फाइव ईयर सेटलमेंट और वन ईयर सेटलमेंट हमने दोनों को कवर कर लिया है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा स्टार्टेड परमानेंट सेटलमेंट को कवर करेंगे। इंडिया की हिस्ट्री और इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.